हेलो एवरिवन वेल्कम बैक टू माई चैनल सुरेखा निटिंग फ्रेंड साज में यह वाला पैटर्न लेकर आई हूं सिंगल कलर का यह पैटर्न है बहुत इजी है बहुत कुबसूरत है देखिए यह राइट साइड है और यह रोंग साइड है यह पैटर्न दो फंदो पर बनता है और इसे बनाने के लिए हमें फंदे चाहिए दो के मर्डिपल में एक फंदा एड करना है यानि कि और नंबर में फंदे लेने हैं तो और नंबर में आप फंदे लीजिएगा यह मेरे 25 फंदे हैं और मैं यहीं से आपको इसे बना कर बताऊंगी मैंने यह बोडर न यहां आपको बना कर दी होंगी यह चार सलय का पैटर्न है यह फ़र्स्ट रो है यह फंदा हमने स्लिप कर लिया धागा आगे करेंगे एक फंदा उल्टा बुनेंगे अब धागा पीछे करके ऐसे धागले पेटेंगे यह हमने इसकी जाली बना लिए और यह फंदा सीधा बुनेंगे अब धागा आगे करके फिर ऐसे धागले पेटेंगे इसकी भी जाली बन जाएगी एक फंदा उल्टा बुनेंगे तो इसी तरह से जाली बनाते हुए हम एक एक debris दो फंदेस में बारनर जमाशतिkee कर एक सिधा चान से दागा करें ऑनी ऐक बार दागा पीछे कडना है फिर अब दागाय करना चानUS तो मैं यह सलाई कम्प्रीट कर लेती हूं फिर आपको बताती हूं कि देखिए हम इस सलाई के एंड में पहुंच गए हैं यह लास्ट रिपीट है फिर दागा अपनी तरफ करेंगे हैं सिल्ले पेटेंगे और यह लास्ट के दो फंदे पूटे बुनेंगे यह हमारी पहली सलाई थी अब दूसरी सलाई रोंग साइड से बुनेंगे यह फंदा स्लिप कर लेंगे यह फंदा सिधा बुनेंगे अब दागा आपनी करेंगे देखिए एक जाली इदर है एक जाली उदर है और यह बीच वाला फंधा हमारा स्षिदा था तो इन तीनों को हम लेंगे और दीनों में से फिर तीनी फंदे बनाएगा Hasid X तो और फिर एक और बना एडिये यह तीन ओगई धागां मुत शास करेंगे जुदामने उलटा लए टीन हम यही दो होता दूंध़ करेंगे कि वनकूंत करेंकर है को सैन्हें अर्यों दो एक और एगर रहा है कि भीज वाला है तो यह तीन उफंद रही एक साथ ऐसे लेंगे और इन में से तीन फंदे बनाएंगे एक दो और ये तीन धागा पीछे ये फंदा सीधा बनाएंगे फिर धागा आगे फिर ये तीन फंदे इन तीन फंदो को एक साथ बनाएंगे तीन फंदे बनाएंगे इसमें से एक और ये दो ये तीन तो इस तरह से ये सलाई हमारी कम्प्रीट होगी दूसरी एक फंदा सिधा धागा आगे फिर ये तीन फंदे दो जाली वाले हैं और एक हमारा चिदे वाला फंदा है इन तीनों फंदों को एक साथ बुनेंगे और इनमें से तीन फंदे बनाएगे इस तरह से हमारी इसराइ कंप्लीट हो जाती है मैं ये पूरी कर लेती हूं इदे के फ्रेंड्स दूसरी सलाई है ये इसका ये लास्ट रिपीट है तीन फंदोर में से तीन फंदे बनायें यह आया हैथ थ Hag a Chi अए अगे करेंगे और यह अव्दार में यह एक तीश आ ये तीस दियाई इसे दियांन चे इख • entr ओलडा बूना धागा पीछे करेंगे अब देखिए यह थीन पंदे हैं क्योंकि हमने एक तीन फंदे कर था बनाए हुए हैं यह फिर हमें फंदा करना है यह फंदा हम से लिफ कर लेंगे और यह दो फंदे इस तरह से बुनेंगे और इनके उपर से इस वाले फंदे को उतार देंगे, पास कर देंगे, तो ये तीन फंदों का एक फंदा बन गया, धागा आगे करेंगे, ये फंदा उल्टा बुनेंगे, धागा पीछे करेंगे, पहला फंदा उतार लेंगे, ये दो फंदे इस तरह स इनका एक बना लेंगे और ये वाला फंदा इनके उपर से क्रोस कर देंगे फिर धागा आगे करेंगे फिर ये फंदा उल्टा बनाएंगे फिर धागा पिछे करेंगे ये फंदा एक फंदा हम स्लिप कर लेंगे और दो फंदो का एक बनाएंगे और ये वाला फंदा इसके उपर से क्रोस कर लेंगे फिर धागा आगे करेंगे और फिर इसी तरह से तीन फंदों का हम एक फंदा बनाते जाएंगे एक स्लिप करके और दो फंदा एक साथ बुनके और ये वाला फंदा इनके उपर से इसके उपर से इस तरह से क्रोस करके तो ये वाली सलाई में कम्प्लिट कर लेती हूं ये देखे फ्रेंड्स हमने तीन सलाई कम्प्लिट कर लिये अब आजाते हैं हम रोंग साइड पर ये हमारी दाश सलाई चोथी सलाई ये पूरी सलाई हम उल्टी बनाएंगे पूरी सलाई उल्टी आएगी कि तो ये देंकि फ्रेंड्स हमारी चार सलय कंप्रेट हुई और यही पैटर्न हमारा कंप्रेट हुआ यहां से यह तक तो यही चार्स रही आपको बार-बार रिपीट करनी है मैं एक बार और आपको रिमाइंट करा देती हूँ तापकि आपको पता चल जाए कि दुबारे हमें कैसे करना है बिल्कुल वैसे ही ये फंदा उल्टा बुनेंगे धागा पीछे करेंगे और फंदा ऐसे लेपेटेंगे एक फंदा ऐसे बढ़ा लेंगे और ये फंदा सीधा बुनेंगे फिर धागा आगे करेंगे फिर एक फंदा बढ़ा लेंगे ऐसे लेपेट कर और एक फंदा उल्टा बुनेंगे तो हर पंदच साथ हम ऐसे जाली बनाते जाते हैं और यक फंदा शिदा बुनते हैं और एक अंग पंदा उल्टा बुनते हैं ऐसे हमारी शुरु वाकत होती है तो आई होप और आपको यह पैटरंग पसंद आया होगा हमारा समझाने का तरीका अच्छा लगा होगा और यदि अच्छा लगा है तो प्लीज इस वीडियो को लाइक शेयर करना ने भूलें और यदि फर्स टाइम चैनल को विजिट किया है तो प्लीज इसको सब्सक्राइब भी कर दें तो फ्रेंड्स बिलती हूँ जल्दी अगली वीडियो के साथ तब तक के लिए नमस्कार थैंक्स वबाजी